Hello everyone, exercise 6.4 चल रही थी। question number 4 के हम लोग तीन पार्ट कर चुके थे, अब बाकी के दो पार्ट करते हैं। एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा, find the least number which must be subtracted from each of the following numbers so as to get a perfect square. ठीक है, तो हमारे पास ये जो नंबर दे रखे हैं, हमें एक ऐसा लीस्ट नंबर पता करना है जो कि इनमें से घटाया जाए और फिर एक ये perfect square number बन जाए। उसके बाद जो नंबर आएगा उसका square root भी निकालना है। ठीक है, तो, तो पार्ट फोर्थ में है एट टू फाइव। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको डिवीजन मेथड से इसका square root निकालने की कोशिश करेंगे और इसका क्या रिमाइंडर आएगा वो हम देखेंगे। तो देखो एट टू फाइव हम यहाँ लिख लेते हैं। फर्स्ट स्टेप हमारी क्या होती है कि इसमें पेयर बना लेते हैं, लास्ट से पेयर बना लिए। तो देखो ये ट्वेंटी फाइव का तो पेयर बन गया, एट अनपेयर्ड रह गया। तो यहाँ पर ऐसा नंबर हमें लेना है कि उस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करने पे या तो एट आए या इससे थोड़ा सा कम आए, इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो देखो यहाँ अगर मैं लेता हूँ टू, तो टू टू ज़ा फोर, इससे थोड़ा कम रहेगा। अगर थ्री लेता हूँ तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, इससे ज़्यादा हो जाएगा। तो हम लेंगे यहाँ पर टू, टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर, और एट में से फोर को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फोर। ठीक है, अब नेक्स्ट पेयर उतारना है। पेयर क्या है हमारा, ट्वेंटी फाइव, उतार लेते हैं ट्वेंटी फाइव को, और साथ में जो ऊपर हमने लिखा उसको इसके नीचे लिख करके प्लस कर देना है। टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर, और साथ में एक डैश लगाना है। ठीक है, डैश हमने इसलिए लगाया है, यहाँ पर हमें एक ऐसा नंबर लेना है जो ये टू डिजिट नंबर बन जाएगा इसके साथ मिलके। जैसे सपोज मैं लिखता हूँ फाइव, तो फोर्टी फाइव बन जाएगा। फोर्टी फाइव को फिर फाइव से ही मल्टीप्लाई करूंगा इस पूरे नंबर को। ठीक है, अगर सिक्स लेता हूँ तो फोर्टी सिक्स हो जाएगा, तो फोर्टी सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा। सेवन लिखता हूँ तो फोर्टी सेवन हो जाएगा तो सेवन से। ठीक है, तो यहाँ जो नंबर लिखेंगे उससे मल्टीप्लाई करने पे फोर टू फाइव के बराबर आए या फिर इससे थोड़ा सा कम आए। ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम यहाँ पर पहले सेवन से करके देखते हैं। जैसे फोर्टी सेवन हो जाएगा ना, फिर फोर्टी सेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करके देखते हैं कितना आ जाएगा। अगर यहाँ सेवन लिखते हैं तो फोर्टी सेवन हो जाएगा, फिर को सेवन से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। फोर्टी सेवन को देखो सेवन से मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर कैरी आ जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और फोर कितना हो जाएगा, थर्टी टू, थ्री टू नाइन। इससे थोड़ा कम है, ये कम है, एक काम करेंगे, ये बात तो नहीं बनेगी, एट जा करके देख लेते हैं जरा, एट जा कितना आएगा। तो फोर्टी एट को जरा एट से करते हैं मल्टीप्लाई, देखो कितना आएगा। फोर्टी एट को एट से करेंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्स कैरी, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू और सिक्स कितना हो, थर्टी एट। देखो अभी भी कम है, नाइन जा करके देखें तो कितना आएगा, फोर्टी नाइन से करके देखते हैं, फोर्टी नाइन को करके देखते हैं नाइन से, तो देखो पहले नाइन से करके देख लेते हैं, ठीक है, ये ज़्यादा नंबर है तो एक काम करते हैं फोर्टी नाइन को पहले नाइन से करके देखते हैं। यहाँ नाइन लिखेंगे तो नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन से देखो कितना आता है, नाइन नाइन जा eighty one, eight carry, nine four जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और एट, थर्टी सिक्स और एट आ जाएगा हमारे पास फोर्टी फोर, तो ये ज़्यादा हो जाएगा इससे, ठीक है। तो हम ये नंबर नहीं लेंगे, फिर हम किससे करेंगे, एट जा करेंगे, क्योंकि ठीक है, तो फोर्टी एट को करेंगे, फोर्टी एट को जब एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा देखो एट एट या सिक्सटी फोर, सिक्स कैरी, एट फोर या थर्टी टू, थर्टी टू और सिक्स कितना है थर्टी एट, थ्री एट फोर, ठीक है। नाइन जा ज़्यादा हो जाएगा इसलिए एट जा ले लेते हैं, तो एट जा हमने लिखा, एट यहाँ लिखेंगे, एट ही यहाँ लिखेंगे, तो फोर्टी एट को जब एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा थ्री एट फोर, ठीक है। अब यहाँ माइनस कर देते हैं, फाइव में से फोर जाएगा तो वन बचेगा, अब टू में से जाएगा नहीं एट, यहाँ से कैरी ले लेते हैं तो यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से एट बचेगा, ट्वेल्व में से एट जाएगा तो कितना बचेगा फोर, ठीक है। और यहाँ बचा थ्री, थ्री में से थ्री गया जीरो, तो रिमाइंडर हमारा कितना आ जाता है, रिमाइंडर आ जाता है हमारे पास फोर्टी वन। अब इसके बाद तो हमारे पास कोई टर्म उतारने के लिए है नहीं, तो यही हमारा आंसर आ जाएगा। मतलब फोर्टी वन इसमें से अगर हम घटा देंगे तो एक ये perfect square बन जाएगा, ठीक है। तो हम एक चीज़ तो हम यहीं से लिख देंगे, therefore forty one is the least number, forty one is the least number that must be subtracted so as to get a perfect square, ठीक है। इस तरह से आप इसको क्वेश्चन में से लिख लेना, तो forty one is the least number that must be subtracted so as to get a perfect square, ठीक है। अब फोर्टी वन को इसमें से घटा देते हैं क्योंकि हमें square root भी तो चाहिए। तो देखो एट टू फाइव में से जब फोर्टी वन को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, एट टू फाइव में से फोर्टी वन को माइनस करेंगे तो देखो माइनस कर देते हैं, यहाँ पाँच में से एक गया तो बचा हमारे पास चार, ठीक है। यहाँ टू में से जाएगा नहीं तो कैरी ले लेंगे तो ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फोर गया तो बचेगा एट, ठीक है। और यहाँ बचा सेवन, कितना सेवन एट फोर, माइनस करके कितना आ जाएगा सेवन एट फोर। तो सेवन एट फोर एक स्क्वायर नंबर है। अब स्क्वायर नंबर आ गया सेवन एट फोर, अब हमें इसका square root भी निकालना है। तो देखिए square root अगर हमें निकालना है तो क्या करेंगे, रूट सेवन एट फोर, और इसकी वैल्यू कितनी आएगी, इसकी वैल्यू आएगी वही जो ऊपर आई थी, कितनी ट्वेंटी एट। तो सेवन एट फोर का रूट कितना आ गया ट्वेंटी एट, ठीक है। ये हमारा फाइनल आंसर आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं। नेक्स्ट पार्ट है हमारा फोर थाउजेंड, ठीक है, फोर थाउजेंड। तो फोर थाउजेंड के साथ भी हम ऐसी करेंगे, तो पहले इसको लॉन्ग डिवीजन से निकालते हैं और इसका देखते हैं क्या रिमाइंडर बचता है। तो देखो फोर थाउजेंड, देखो अब लास्ट से पेयर बना लेते हैं, दो जीरो तो का तो एक पेयर बन गया, यहाँ पे इसका पेयर बन गया। यहाँ क्या नंबर लें, सिक्स ले लेते हैं, सिक्स सिक्स जब थर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स कम रहेगा, और सेवन लेते तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, इससे ज़्यादा हो जाता है, तो सिक्स से लेते हैं, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो फोर्टी में से थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फोर बचेगा। नेक्स्ट दो जीरो उतार लेंगे, ठीक है, नेक्स्ट पेयर उतार लिया हमने जीरो जीरो। अब जो ऊपर लिखा है सिक्स, इसको सिक्स के नीचे लिखेंगे और जोड़ देंगे। सिक्स प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, और साथ में एक यहाँ डैश लगा देंगे। डैश क्यों, तो यहाँ जो डिजिट आएगी वो इसके साथ मिलकर तीन डिजिट नंबर बन जाएगा, और इस नंबर को उस डिजिट से मल्टीप्लाई करना है, इतना आए या इससे थोड़ा सा कम रह जाए। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ फाइव तो वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। वन ट्वेंटी फाइव को फाइव से करूँगा तो कितना आया था, सिक्स टू फाइव, जो कि इससे ज़्यादा आ जाएगा, ठीक। तो हमें फाइव जा नहीं लेना, थ्री जा ट्राई करते हैं, थ्री जा कितना आएगा देखो, साइड में या मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। वन टू थ्री को जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, कितना आएगा थ्री सिक्स नाइन, ठीक है। तो वन टू थ्री को थ्री से ही मल्टीप्लाई कर दें। फोर जा करेंगे तो देखो ज़्यादा आ जाएगा, क्योंकि देखो हंड्रेड फोर जा तो फोर हंड्रेड होता है, ये तो वन ट्वेंटी थ्री है, वन ट्वेंटी थ्री को फोर से करेंगे तो और ज़्यादा आ जाएगा। तो वन ट्वेंटी थ्री को थ्री से किया, ठीक है, जो नंबर यहाँ लिखेंगे वही यहाँ लिखेंगे। तो वन ट्वेंटी थ्री को थ्री से करेंगे तो कितना आया थ्री सिक्स नाइन, माइनस करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास थर्टी वन माइनस करके आ जाएगा, ठीक है, माइनस आप कर देना थर्टी वन आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, देखो रिमाइंडर बच गया हमारे पास थर्टी वन। तो फर्स्ट पार्ट में जो पूछा था ना find the least number that must be subtracted, तो उसका तो आंसर आ गया ये, यानी एक तो आंसर हमारा ये आ गया, यानी thirty one is the least number that must be subtracted. तो क्या लिख देंगे, thirty one is the least number that must be subtracted so as to get a perfect square, ठीक है। तो इसको आप कंप्लीट कर लेना, एक तो ये लिखेंगे। अब थर्टी वन को माइनस कर दो, कितने से, फोर थाउजेंड हमारा नंबर है, तो फोर थाउजेंड में से थर्टी वन को माइनस कर दो, तो देखो कितना आएगा माइनस करके three nine six nine. Four thousand में से थर्टी वन को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा थ्री नाइन सिक्स नाइन, और ये perfect square number हमारा आ जाता है। किसका स्क्वायर होगा, ये स्क्वायर होगा सिक्सटी थ्री का। तो हम क्या करेंगे, रूट में इस तरह से लिखेंगे root over three nine six nine, तो इसका square root या अंडर रूट इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो इसका square root आ गया कितना, सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे, ठीक है। Okay, thank you.